तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डिवीज़ लैब्स के बारे में। डिवीज़ लैब्स के रिगार्डिंग कल भी मैंने एक वीडियो यहाँ पर पोस्ट किया था जहाँ पर हमने Q3 के रिजल्ट्स को एनालाइज किया था, लेकिन आज के इस वीडियो में हम डिटेल में समझने वाले हैं मैनेजमेंट ने यहाँ पर क्या कमेंट्री दी है, यानी कि concall updates आपके साथ में यहाँ पर शेयर करने वाला हूँ। डिटेल में समझेंगे क्या उनके बिजनेस प्लान्स है, क्या यहाँ पर एस्पिरेशंस है और क्या यहाँ पर चल रहा है, क्यों यहाँ पर हमको इतना प्रेशर देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ देखिए इंडस्ट्री में क्या चल रहा है वो भी हमको समझना ज़रूरी है। तो इंडस्ट्री लेवल डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करूंगा, जहां पर कुछ आर्टिकल्स आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूं। आगे की रणनीति यहां पर क्या होनी चाहिए, शॉर्ट टर्म में क्या यहां पर सिचुएशन हो सकती है, लॉन्ग टर्म में क्या हो सकती है, हमको क्या करना है, टेक्निकल चार्ट पे क्या सिचुएशन है, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। बने रहिए वीडियो के साथ, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। बात करते हैं डिवीज़ की। तो सबसे पहले अगर नंबर्स की बात की जाए तो सबसे जो बड़ा मेजर कंसर्न यहाँ पर रहा है वो दोस्तों मार्जिन्स। मार्जिन्स बहुत बुरी तरीके से यहाँ पर पिटते हुए नजर आए। अनएक्सपेक्टेड हमको यहाँ पर मार्जिन्स और प्रॉफिटेबिलिटी में गिरावट देखने को मिली है। अब इसके पीछे जो मेजर कारण है वो आपको बताना चाहूँगा। देखिए पहला जो कारण है वो है हाई कॉस्ट इन्वेंट्री। जी हाँ, तो हाई कॉस्ट इन्वेंट्री की वजह से मार्जिन्स काफ़ी गिरते हुए नज़र आए हैं। सेकंड अगर बात की जाए तो प्राइसिंग प्रेशर, जो जेनरिक कंपाउंड्स हैं, जो जेनरिक APIs हैं, वहाँ पर हमको इंटरनेशनल मार्केट्स में ज़बरदस्त प्राइसिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है। तीसरी अगर बात की जाए, तीसरा है देखिए जो अभी हाल ही में इन्होंने अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स में जो ओल्ड सेफ्टी सिस्टम्स हैं इनके, उनको रिप्लेस किया है न्यू टेक्नोलॉजी के साथ, और कुछ अदर मेंटेनेंस एक्सपेंसेस भी हुए हैं। तो ये मेजर तीन कारण है जिसकी वजह से मार्जिन्स और प्रॉफिटेबिलिटी डिक्लाइन होती हुई नजर आई है। अब आपका क्वेश्चन ये हो सकता है कि यहाँ पर फिर रेवेन्यू क्यों गिर रहा है, कंपनी के रेवेन्यू तो नहीं गिरने चाहिए, लेकिन जैसा कि हम इसके बारे में कई टाइम से बात कर रहे हैं, काफ़ी समय से बात कर रहे हैं, जो इनका एक कोविड ड्रग था या कोविड API थी वो थी मोलनुपिराविर, जिसकी सेल काफ़ी हुई थी। कोविड जो केसेस थे जो बड़े थे कोविड के टाइम में, उसकी वजह से यहाँ पर ज़बरदस्त हमको सेल्स में इनका इजाफा होता हुआ देखने को मिला। लेकिन अब यहाँ पर ये चीज़ें नॉर्मलाइज होती हुई नज़र आ रही है, जिसकी वजह से जो यहाँ पर इनका इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट से जो सेल हो रही थी वो अब धीरे धीरे यहाँ पर स्टेबलाइज होती हुई नज़र आ रही है। और एज पर मैनेजमेंट अब यहाँ से जो आगे रेवेन्यू ग्रोथ है, वॉल्यूम ग्रोथ है, वो यहाँ पर पिकअप होती हुई नज़र आएगी, स्पेशली इन जेनरिक कंपाउंड। अभी देखिए जो इनके ये जो बिजनेस में इंपैक्ट हुआ है ये मेजरली इनके जेनरिक वाले सेगमेंट में हुआ है। कस्टम सिंथेसिस का बिजनेस इतना इंपैक्ट नहीं हुआ जितना इनका जेनरिक हुआ है, because of inflated जो इन्फ्लेशन है उसकी वजह से इनके मार्जिन्स काफ़ी इफेक्ट होते हुए नज़र आए हैं because of the pricing pressure in Europe and US specially, क्योंकि जहां पर देखिए 70% जो है इनका एक्सपोर्ट अभी यूएस यूरोप में हो रहा है। हालांकि 90% ये एक्सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन यूएस यूरोप में 70% एक्सपोर्ट हो रहा है, तो यहाँ पर काफ़ी बड़ा इशू आया है। अब यहाँ पर बात करते हैं देखिए कॉन कॉल में क्या क्या चीज़ें इन्होंने यहाँ पर बताई है।
तो डबल डिजिट ग्रोथ आ रही है, कुछ जेनरिक प्रोडक्ट्स में इनके डबल डिजिट ग्रोथ हमको आती हुई देखने को मिल रही है। रिपीट ऑर्डर्स कस्टमर से आते हुए देखने को मिल रहे हैं, जो कि फ्यूचर में इनके लिए बेनिफिट हो सकता है। Generic margins took a larger hit as compare to custom synthesis, जैसे मैंने अभी बताया जेनरिक वाला जो बिजनेस है इनका जेनरिक सेगमेंट काफ़ी हिट हुआ है। Most of the growth for top generic product was in volume terms during the period. अब सबसे अच्छी खबर जो आ रही है वो है दोस्तों यहाँ पर जो काकीनाडा वाला एक काफ़ी टाइम से जो है डीले था, ये इनका अप्रूवल नहीं मिल रहा था, क्लियरेंसेस नहीं मिल रहे थे, फाइनली यहाँ पर इनको नेसेसरी क्लियरेंस मिल चुके हैं। अब यहाँ पर management is on the verge of finalising the project and product planning. तो अगले 2 से 3 सालों में यहाँ पर जो है इनको बेनिफिट मिलता हुआ नजर आएगा। कमर्शियल प्रोडक्शन बेसिकली ये अगले 2 साल में स्टार्ट करते हुए नजर आएंगे और एक काफ़ी बड़ी फैसिलिटी है इनकी, जहाँ पर इनको काफ़ी बढ़िया एसेट टर्न्स मिलते हुए नजर आ सकते हैं। Raw material prices slightly soft and post quarter 3 FY23। तो इनका कहना है कि जो प्राइसिंग प्रेशर है रॉ मटेरियल में, जो ये एक जेनरिक जो प्राइसिंग प्रेशर है वो अभी सॉफ्ट होता हुआ नजर आ रहा है। लॉजिस्टिक्स और फ्राइट कॉस्ट भी यहाँ पर इंप्रूव होती हुई नजर आ रही है, एयर मोड से भी सी मोड से भी, जो कि एक पॉजिटिव है। और इसी वजह से मैनेजमेंट जो डीवी साहब है, मुरली डीवी साहब है, उनका कहना है कि गोइंग फॉरवर्ड यहाँ से मार्जिन्स इंप्रूव होते हुए नज़र आएंगे, ऐसा उनका कहना है, जो उन्होंने बार बार रिआइट्रेट किया है कॉल में। उनका कहना है कि अपने सप्लाई बेस को ये डाइवर्सिफाई करना चाह रहे हैं to keep the supply chain stable. Export की बात की जाए तो भी मैंने जैसे बताया कि यूएस यूरोप से 70% आ रहा है, बाकी देखिए 90% एक्सपोर्ट इस क्वार्टर में ऑलमोस्ट 90% रहा है। The company does not plan to enter injectable business but plans to invest in new technologies remain concrete. New projects coming up mostly coming from big pharma companies. तो नए प्रोजेक्ट आ रहे हैं। Generic margin took larger hit, तो ये जैसा कि रिपीट हो रहा है ये। तो जेनरिक जब बेसिकली इनका जो है मार्जिन, जेनरिक जो बिजनेस है इनका जेनरिक सेगमेंट जो है उसके ग्रॉस मार्जिन यहाँ पर हिट होते हुए नजर आए हैं। लेकिन यहाँ पर काफ़ी पॉजिटिव्स भी आ रहे हैं मैनेजमेंट कमेंट्री से। तो उनका कहना है कि देखिए रॉ मटेरियल डेफिनेटली जो प्रोक्योरमेंट है और जो अवेलेबिलिटी है वो इम्प्रूव होती हुई नज़र आई है। वॉल्यूम्स एंड प्राइसिंग यहाँ पर इंप्रूव होती हुई नज़र आ रही है सेवरल जेनरिक APIs में, तो margin should improve quarters going forward. और भी इन्होंने बताया, इन्होंने एक चीज़ बहुत अच्छी यहाँ पर बोली जो मैं सुन रहा था। इनका कहना है कि देखिए, कह रहे हैं कि we have never seen so many opportunities coming, so there will be definite growth in the future. तो अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी आ रही है, काफ़ी यहाँ पर इंक्वायरीज आ रही है। अगले 2 साल में पिक्चर यहाँ पर चेंज हो सकती है, कई सारे मॉलिक्यूल्स will go big. तो जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं, जो 6 ग्रोथ इंजन्स हैं इनके, वो हिट करते हुए नजर आएंगे अगले 2 से 3 सालों में। जी हाँ, सो 2 से 3 सालों में यहाँ पर एक बड़ा हमको वापस से टर्न अराउंड बिजनेस में होता हुआ देखने को मिलेगा। जो सबसे बड़ा यहाँ पर जो है $20 बिलियन अपॉर्चुनिटी है इनके पास, जो मॉलिक्यूल्स ऑफ पेटेंट जा रहे हैं FY24-25 में, उनके इन्होंने बेसिकली ऑलरेडी जो ड्रग मास्टर फाइल है वो यहाँ पर अप्लाई कर दिए हैं, कुछ और अप्लाई करने बाकी हैं। जैसे ही यहाँ पर ऑफ पेटेंट जाएंगे अपने प्रोडक्ट जो मॉलिक्यूल्स है उसको कमर्शलाइज कर देंगे, तो ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो अगले 2 से 3-4 सालों में अच्छी नज़र आ रही है। तो इसलिए दोस्तों बिजनेस में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जो डेफिनेटली ये जो गिरावट हमने देखी है ये काइंड ऑफ एक बिजनेस साइकिल है जो यहाँ पर आप जो है आप कह सकते हैं कि यहाँ पर एग्जीक्यूट हो रही है। देखिए ये बिजनेस साइकिल थी, इनके कोविड जो प्रोडक्ट की वजह से काफ़ी अच्छा इनको यहाँ पर रेवेन्यू ग्रोथ मिला, मार्जिन ग्रोथ मिला, लेकिन अभी कोविड जब प्रोडक्ट इनका वापस से जो है डाउन आ रहा है तो यहाँ पर एक बिजनेस साइकिल फिर से रन कर रही है, यानी कि वापस से बिजनेस अपने करेक्ट वैल्यूएशन पे आ रहा है। तो यहाँ पर कोई फंडामेंटल इश्यूज नज़र नहीं आते। दिवी साहब अभी भी यहाँ पर ऑप्टिमिस्टिक है अपने बिजनेस को लेकर और काफ़ी अच्छे यहाँ पर पॉजिटिव्स आ रहे हैं कॉमेंट्री से। तो मेरे ख्याल से देखिए अगर आपका शॉर्ट टर्म का नज़रिया है, डेफिनेटली यहाँ पर शॉर्ट टर्म में इश्यूज रहेंगे, वो क्यों रह सकते हैं अभी वो आर्टिकल्स भी पढ़ेंगे, लेकिन मेरे हिसाब से अगर 2 से 3 साल का भी आपका नज़रिया है तो divis lab को अब एक्यूमुलेट करने के बारे में आप सोच सकते हैं। स्लो SIP आप यहाँ पर कर सकते हैं। मैं ऐसा नहीं कह रहा यहाँ से स्टॉक नीचे नहीं जाएगा, डेफिनेटली स्टॉक यहाँ से नीचे जा सकता है, लेकिन अगर आपका एटलीस्ट 2 से 3 साल का नज़रिया है या ओवर एंड अबव 3 ईयर्स का आपका यहाँ पर होराइजन है तो divis lab एक अच्छी अपॉर्चुनिटी नज़र आ रही है, काफ़ी ज़बरदस्त एक अपॉर्चुनिटी है। और वो इसलिए है क्योंकि भारत की बात की जाए, चाइना +1 अपॉर्चुनिटी की बात की जाए तो भारत इसका एक बड़ा बेनिफिशियरी हो सकता है। और इन्फ्लेशनरी मैं शॉर्ट टर्म में क्यों बात कर रहा हूँ, शॉर्ट टर्म में यहाँ पर इन्फ्लेशन की वजह से फार्मा इंडस्ट्री यहाँ पर उस पर देखिए यहाँ पर काले बादल अभी मंडरा रहे हैं। जी हाँ, तो काले बादल यहाँ पर मंडरा रहे हैं। Slow to fall inflation in region outside the US और यूरोप, जिसकी वजह से फार्मा इंडस्ट्री यहाँ पर अभी हिट हो सकती है। अगर हम यहाँ पर बात करें तो जो रॉ मटेरियल प्राइसेस हैं वो वॉलेटाइल हैं, पॉलिसी जो बन रही हैं, ठीक है, ड्रग प्राइसिंग स्ट्रेटजी को लेकर वो फार्मा सेक्टर के लिए यहाँ पर जो है थोड़ी सी नेगेटिव हो सकती है। APIs यहाँ पर प्राइसिंग प्रेशर आ सकता है। Tighter health care spending, pharma expenditure constraints, weaker demand and stress on manufacturing activities, it will all lead to pricing pressure। तो ये शॉर्ट टर्म है, मेरे ख्याल से देखिए एटलीस्ट 2 से 3 क्वार्टर और प्रेशर यहाँ पर रह सकता है फार्मा सेक्टर पे। तो इसलिए शॉर्ट टर्म की मैं यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ कि शॉर्ट टर्म इशू रहेगा, लेकिन लॉन्ग टर्म मैं यहाँ पर आपको दूसरा आर्टिकल शेयर करूँगा क्यों लॉन्ग टर्म अपॉर्चुनिटी है। तो देखिए यहाँ पर जो API की बात की जाए, जो यहाँ पर यूरोप और US की बात की जाए तो जो वॉल्यूम मैन्युफैक्चर होता है वो सबसे ज़्यादा वर्ल्ड का टोटल अगर मैं बात करूँ जेनरिक APIs का प्रोडक्शन 66% यहाँ पर इंडिया और चाइना से देखिए यहाँ पर वॉल्यूम्स आ रहा है। Europe is one of the key customers for Asia, massive API production and our dependence is now so great it has become a major cause of concern। तो बहुत ज़्यादा डिपेंडेंसी है यूरोप की, USA की, because यहाँ पर कॉस्ट एडवांटेज है। देखिए इंडियन सब जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं, चाइनीज जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं उनके पास कॉस्ट एडवांटेज है, तो करीब 30 to 50% का कॉस्ट एडवांटेज यहाँ पर मिलता है। इसकी वजह से वो यहाँ पर बेसिकली चाहे यूएस वाले और यूरोप वाले इंपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है, इंपोर्ट कर रहे हैं चाइना और इंडिया से। तो डेफिनेटली आगे भी यहाँ पर रिक्वायरमेंट रहने वाली है और इंडिया जैसी कंट्री को इसका बेनिफिट मिलने ही वाला है। और चाइना प्लस वन की जब बात की जाए तो चाइना के बाद कौन है सबसे बड़ा भैया? इंडिया। तो यहाँ पर जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज है डिवीज जैसी, लॉरस जैसी, मुझे लगता है देखिए अगले आने वाले 2 से 3 सालों में काफ़ी अच्छा करेंगी। बाकी शॉर्ट टर्म इश्यूज रह सकते हैं, तो उस हिसाब से भी हमको देखना है। तो अगर आपके पास पेशेंस है, शॉर्ट टर्म हिकअप्स को आप सह सकते हैं, तो मेरे ख्याल से यहाँ पर डेफिनेटली एक गैप फिल यहाँ पर हो चुका है जिसको आप यहाँ पर बाय कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा बाय नहीं करना है, बहुत ज़्यादा यहाँ पर लमसम नहीं लगाना है, क्योंकि जैसे मैंने अभी आपको एक आर्टिकल दिखाया शॉर्ट टर्म इश्यूज़ हैं, एक आर्टिकल दिखाया लॉन्ग टर्म इश्यूज़ है। तो अपने आप अपनी इन्वेस्टिंग अब जो आपका माइंडसेट है उसके हिसाब से आप यहाँ पर डिसीजन ले सकते हो। और मैं जब भी अर्निंग्स की बात करूँ तो देखिए यहाँ पर अर्निंग जब आई थी स्टॉक में, अर्निंग्स के बाद फिर गिरावट हुई थी। यहाँ अर्निंग आई थी तो स्टॉक में अर्निंग्स के बाद कंटिन्यूस गिरावट चली थी 2-3 दिन, फिर यहाँ पर अर्निंग्स आई, फिर कंटिन्यूस गिरावट चली काफ़ी दिन, फिर अर्निंग्स आई, कंटिन्यूस गिरावट चली काफ़ी दिन, फिर अर्निंग्स अभी जस्ट I है और हो सकता है यहाँ पर भी हमको थोड़ा और फॉल देखने को मिले। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि धीरे धीरे आप बाय कर सकते हैं। बाकी फंडामेंटली कोई इशूज़ नहीं है, ज़बरदस्त कंपनी है, बिगेस्ट API manufacturing facilities है डिवीज़ के पास, मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है और ग्रोथ हमेशा से यहाँ पर डिवीज़ ने दिखाई है। अगर मैं पिछले एक साल को छोड़ दूँ, 1.5 साल को छोड़ दूँ, तब भी आप देखिए कि 10 साल में टॉप लाइन बॉटम लाइन में रिटर्न ऑन इक्विटी यहाँ पर काफ़ी अच्छा कंपनी का रहता है। तो डेट फ्री कंपनी है, बाकी आप अपना डिसीजन ले सकते हैं। मैं यहाँ पर बायस्ड हूँ क्योंकि मैं भी इसमें इन्वेस्टेड हूँ, बाकी देखिए आप अपना डिसीजन लीजिएगा, मेरा बायस्ड ओपिनियन है, डिस्क्लोजर है, मैं इन्वेस्टेड हूँ, तो आप अपने रिसर्च, अपनी स्टडी के अनुसार यहाँ पर डिसीजन ले सकते हैं। मेरे हिसाब से स्टॉक और गिर सकता है और गिरता है तो अपॉर्चुनिटी और बढ़िया यहाँ पर बन सकती है, क्योंकि वो जो अभी वैल्यूएशन है वो भी डेफिनेटली रीजनेबल है। हालांकि ईपीएस ग्रोथ नहीं आई उसकी वजह से थोड़ा सा यहाँ पर पी बढ़ चुका है, लेकिन जैसे ही ईपीएस ग्रोथ आना शुरू होगी वापस से हमको यहाँ पर एक अच्छी कंपनी, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी वापस से इन्वेस्टिंग वैल्यूएशंस पे आती हुई देखने को मिलेगी। तो ये है दोस्तों एनालिसिस कॉन कॉल का, इंडस्ट्री का, मैनेजमेंट ने क्या कहा है, आगे की रणनीति क्या होनी चाहिए, सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी। I hope ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, आपका क्या ओपिनियन है वो आप ज़रूर शेयर कीजिएगा। मैं देख रहा था कई मेरे पास ऐसे कमेंट्स आ रहे हैं कि जो है डूब गए हैं, ये हो गया। तो देखिए बिजनेस साइकिल, जैसे मैंने कहा कि बिजनेस साइकिल्स रन करती है। अब यहाँ पर जो ये बिजनेस साइकिल है रन कर रही है, अभी सारी चीज़ें नेगेटिव है, सब पैसिमिज्म फार्मा सेक्टर में यहाँ पर पैसिमिज्म है, तो ये एक बिजनेस साइकिल अभी नेगेटिवली चल रही है। लेकिन जब यहाँ पर सारी चीज़ें अच्छी हो जाएंगी तो फिर बिजनेस साइकिल वापस से पॉजिटिव टर्न होगी, तो स्टॉक फिर ऊपर जाएगा। तो ये बिजनेस साइकिल हमको देखनी है। ऐसा नहीं कि डिवीज़ पहली बार यहाँ पर 50-60% गिरा है, पहले भी 2-3 बार डिवीज़ 60% तक, 65% तक गिर चुका है। तो ये हमको देखना है। बाकी एलोकेशन का ध्यान रखना है, ऐसा नहीं है कि यार जो है अच्छा करेगा फ्यूचर में तो मैं यहाँ पर 30% एलोकेशन ले रहा हूँ, 25% एलोकेशन, ऐसा कभी नहीं करना है। आपको अपने रिस्क को भी मैनेज करना है। पोर्टफोलियो लेवल पे आपको यहाँ पर चीज़ें देखनी है, सिर्फ एक ही कंपनी यहाँ पर पैसा बना के नहीं देगी, पोर्टफोलियो लेवल पे आपको पैसा बनेगा। एक कंपनी ख़राब भी हो जाती है तो 10% ही आपका पैसा डूबेगा, बाकी 90% आपके जो स्टॉक्स हैं वो अच्छा करेंगे। या फिर मान के चलिए अगर 60% स्टॉक भी अच्छा करते हैं ना, तब भी लॉन्ग टर्म में हमारा पोर्टफोलियो वेल्थ क्रिएट करके देने ही वाला है। तो ये है दोस्तों अपडेट एनालिसिस। I hope video पसंद आए, लाइक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.